इससे यही तो हम सरकार को बताना चाह रहे हैं कि सरकार कम से कम रोजगार की बात कर रही है, नोकरी की बात कर रही है, तो हम लोगों के जैसे लोगों अनुभवी रहे हैं। मेरा नाम डाक्टर गुतेश्वर्ट पटेल है, पुरे बिहार में हमारी संख्या मात्र 2110 है, और लगतार हमारे पर सिछक कर करीबं 15-20 वरसों से विदाले पर लुगभदारी सुनिचित करने के लिए लगतार काम करते आ रहे हैं। और सरकार से हमारी मांग है कि सिछकों को मानिय उच नियाले के आदेशा अनसार सिछकों को गैर सेच्छनी काम से हटा दिया गया है जैसे बी आरसी और सियासी से। उस अस्थान पर गैर सेच्छनी काम हमारे भीशिस पर सिछकों को दिया जाए। बार बार हम सरकार के घर में अपना हम आविद्वन देती आ रहे हैं। हम अपना भिजार देती आ रहे हैं। परतेक जिले से आये हुए हैं और पिसो जिले के लोग आये हुए हैं आज। सिक्छा भीभाग से जुड़ा हुआ भीः सिक्छा परियोजना के हम लोग जिला पर प्रसिक्छक हैं। पूर्म दिये भी हैं जब विरोधी दलके नेता थे उससमें भी आवेदन दिये और अभी जब DPCM बन गया है फिर आवेदन दिया है कि हम लोगों के उपर ध्यान दिया जाए और सिख्छा भी भाग के सारे कर से लगब कभी कोई तो 20 से उपर 22-24 साल तक का जी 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 नहीं किया नहीं किया साल में 2-3 माँ बाकी दिन नहीं है अब कैसे चलाते हैं आप समझिये यही तो हम सरकार को बताना चाह रहा है कि सरकार कम से कम रोजगार की बात कर रही है तो हम लोगों के जैसे लोगों अनुभवी लोगों पर ध्यान दे कि सिख्छा विभाग में जो सिख्छों को रह कर गय कि एक भी सिख्छक किसी भी गयर सेक्षनिक कार्ज में नहीं रहेंगे तो उनको इस पत से हटा कर और हम लोगों से भरा जानुभवी लोगों से हम लोगों के यहीं डिमांड है शारं शप्रा से आये हुए है बिहार बिये से उत्परे रख काम लोग काम करते हैं गवर सेक्षनिक जो भी ओता है और साल में हम लोगों को दो से तीन माह काम मिलता है और बाकी भी बैठा के रखा जाता है. इसलिए हम लोग आवेदन पर आवेदन दे रहे हैं ताकि हम लोग का नियमीत कॉरन हो जाए पस्मिच अमपारन बेतियां से आये हैं जी हम लोग उत्परेरक हैं और यहां तक है कि हम साल का 2-3 मा का कार मिलता है और 400 रुपिया का मांदे मिलता है इतने दिनों से आवेदन देते देते हम लोग ठक गए लेकिन अभी इनका सरकार जब हुआ है तो हम लोग का उमंग भी आया है कि रोजगार देने का बात कर रहे हैं तो आज हो शकता है कि हम लोग को भी रोजगार मिलेगी और हमारे घर की भी परिवार अच्छे से जीएगी चलेगी क्या उमीद है हम लोगों को तेजस्वी आदब जो आये हैं तो हम लोगों को पूर्ण विश्वास है और जो हम लोगों को मनोबल उंचा हुआ है जो हम लोगों को निश्चीत और बड़ हम लोगों को काम दिया जाता है हम लोगों को भूल भूल या करके जो है पूड में सरकार थी इसा नहीं उठाना चाहते है लेकिन 2004 से प्रेटिशन इनको देते आ रहे हैं सरकार को लेकिन हम अभी तक ध्यान बात आकर से नहीं चाहिए लेकिन क्या है कि सरकार हम लोग उपर में ध्यान नहीं दी है लेकिन हम लोग पूरी उमीद है इस सरकार से हम लोग जो कार्ज है कि सरकार पूरा करेगी हम लोग अपील किये है जी हां यहां यह जो गैर सेक्षणी कार्ज सिक्षकों से लिया जा रहा है हम लोग काहना आई कि हम सक्षम हैं तो फिर हम से यह क्यों नहीं लिया जा रहा है सारे पूरे प्रदेश में करिए 110 हमारे जैसे प्रसिक्षक कारेरत है लेकिन बस दो या तीन महिने कारी करा करके फिर हम लोगों को बैठा दिया जाता है मात्र चारसो पांचुर रुप्या प्रती दिन के मांदे पर तो तेजस्वी जादों से हम लोगों को बहुत उमीद है चुकि इनका वाजा भी रहा आए कि 10 लाख हम नियमित करेंगे और रोजगार भी 10 लाख पहला ही करम चाहब बोले थे कि 10 लाख रोजगार देंगे क्या उमीद है जी आपके जैस्वी जाजाओ जब से सीएम बने हैं तो आसा की किरण जगी है चुकि बीगात हम लोग 20 वरसों से ये कार्ज करते आ रहे हैं लेकिन सरकार आश्वासन देते रही है कि आप लोग को नियमीत कर दिया जाएगा लेकिन नहीं कि चुकि मैं उंगली नहीं उठाना चाहता हूं लेकिन बहुत सारे कागजात देने के बहुजूद भी ऐसा नहीं हुआ लेकिन आज ये लगता है कि ये कार्ज करेंगे चुकि ये कहते हैं कि हम 10 लाग रोजगार देंगे और 10 लाग को नौकरी देंगे तो इनको केवल हमको नियमीत कर देने की आउ सकता है और करते हैं कि हमको अगर नियमीती कर देंगे तो हमारा एकई सोग का पूरा परिवार जो है से सुख में हो जाएगा और सुख में जीवन जीएगा जब विपक्ष में थे तो हम कागज दिये थे तो विर्हान सभा में क्वेश्चन भी हुआ था जिस रोज मारफिट हुआ था विधायक और के साथ में ज़न्जट हुआ था उस रोज हमारा प्रस्न भी उठाया था तो मैं यही अनुरोज करना चाहता हूं तेज स्वी जी से जो हम लोगों को कम से कम हम लोगों को नियमीद कर दिया जाए और पोस्ट अनुभाव और एस्पिरेंस हम लोगों के पास है 20 साल से अनुभाव और एस्पिरेंस है घर सेक्षनिक काम हम लोग करते आ रहे हैं इसलिए हम चाहते हैं तेज स्वी जी से पूरा उमीद है जो हम कम अरे उपर ध्यान दिया जाएि union को इसमें काम करते करते वाल कितने को पगया कितने को यह हो गया आज होगा नोजी कल होगा नोजी उमीद लगा बैटे हुए लेकिन सब्सक्राइब को खियू हम लोगों को करूं को काम करी हो जाएगा